एक नन्ही बच्ची की वज़े से कैसे मिली छे और लोगों को नई जिन्दगी या को बताते हैं पहला ऐसा मामला आया है जिसमें पांच साल तसमेने के किसी बच्चे का इतने चोटे बच्चे के औरगेंस हमने रिट्रीप करे हैं देश में आज कई पढ़े लिखे और पैसे वाले लोगों को भी अंगदान की औरगन डोनेशन की एहमियत को समझाना यह बहुत मुश्किल है वो नहीं समझते हैं और अक्सर अंगदान जैसी एहम बात को वो नकार देते हैं मना कर देते हैं उससे ऐसे में एक व्यक्ती अपनी बेटी की मौत के गम को भुला कर बेटी के अंगदान से छे लोगों को नई जिंदगी दे देता है यूपी के कास गंज का रहने वाला परिवार नॉइडा में सिलाई का काम करता था और 27 अप्रेल के दिन साड़े ग्यारा बज़े अचानक से एक धमाका होता है लोग जान बचा कर भागते हैं लेकिन चारपाई पर सो रही उनकी मासूम बच्ची जिसकी उम्र यही कोई 6-7 साल रही रोली उसके सिर में गोली लग जाती है एमस में उसे भरती कराया जाता है लेकिन इस मासूम बच्ची को बचाया नहीं जा सकता बेटी की मौत के बाद माता पिता ने अंगदान का औरगन डोनेशन का फैसला लिया और उनके इस फैसले की वज़े से 6 और लोगों को नया जीवन मिल गया उसी बच्ची की आप तस्वीर देख रहे हैं इस बच्ची का नाम रोली है इसी बच्ची के पिता हरी नारायन प्रजापती इस वक्त हमारे साथ जोड़ गए हरी नारायन जी सबसे पहले तो जिस मुश्किल घड़ी में से आप होकर गुजरें जो दुखों का पहाड आप पर तूटा उसके बावजूद आपने अंगदान जैसा मुश्किल फैसला बड़ा फैसला लिया छे और लोगों को नई जिन्दिगी दी सबसे पहले आपके जजबे को सलाम है और बताइए कि ये हुआ कैसे सर मैं जिला कासगंज इस उत्तर अपरदेश गां को भ्रोका खाना बनाने थे हमारी घरवाली में सामको वापस आ गई काम पैसे मैंने उन्हों रोटी बनाने को जा रही थी खाना के अचानक से आवाज आती है घमा के जैसी तो मैंने देखा पीछे मुड़के मेरी बेटी चिल्लाई कि पापा मम्मी तो हमने पीछे मुड़के देखा उसको उठाया तो उसके रक्त बहरा था पिर हमने क्या काम किया को उसको उठाया कि गोद में कपड़ा लगा कि उससे सिर्फ है डॉक्टर के पास ले गए डॉक्टर ने वहां से वना कर दिया हम पर पहुंचे सेक्टर तीस निठारी मतला हॉस्पिटर में सरकारी में प्रेजेंटिंग वी न्यूज आप अवेलेबल अन गूगल प्ले अन अप्स्टोर डाउनलोड़ेट नाउ